हेलो दोस्तों, आज की इस video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं Oppo A12 mobile में Blacklist में नंबर डाला कैसे जाता है और Blacklist से नंबर निकाला कैसे जाता है। तो पूरी जानकारी आप लोगों को इस video से मिल जाएगी। तो दोस्तों, आप लोगों को करना क्या होगा, डायलर ओपन कर लेना है। डायलर ओपन होने के बाद दोस्तों, जिस नंबर को आप Blacklist में डालना चाहते हो उस नंबर पर आप लोगों को प्रेस करके रखना है। प्रेस करके रखोगे उसके बाद ऐड टू Blacklist का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से ऐड टू Blacklist का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आपने क्लिक किया तो दोस्तों ये Blacklist में नंबर सक्सेसफुली पड़ चुका है। तो दोस्तों ये तो रही बात Blacklist में नंबर डालने की बात। अब मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आपके mobile में Blacklist में नंबर पड़ा है तो निकालेंगे कैसे। निकालना दोस्तों बहुत ही सरल तरीका है। आप लोगों को mobile की सेटिंग को ओपन कर लेना है। तो दोस्तों मैं mobile की सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ। सेटिंग ओपन होने के बाद स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर नीचे आ जाना है। सबसे यहाँ पर देखिए सिस्टम ऐप्स का दोस्तों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इसी ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों कॉल का ऑप्शन आएगा। तो दोस्तों कॉल के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरह का इंटरफेस होगा आप लोगों के सामने। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए ब्लॉक लिखा हुआ है दूसरे नंबर पे, इस पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए तीसरे नंबर पे Blacklist लिखा है। तो दोस्तों इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों जितनी भी नंबर आपके mobile में Blacklist में पड़े हैं टोटल यहाँ पर शो हो जाएंगे। और Blacklist से नंबर निकालने के लिए दोस्तों राइट साइड में देखिए सेलेक्ट का ऑप्शन दिख रहा है। तो दोस्तों इस सेलेक्ट के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों जिस नंबर को आप हटाना चाहते हो उस पर टिक लगाएंगे। टिक लगाने के बाद दोस्तों नीचे की तरफ देखिए डिलीट का दोस्तों ऑप्शन दिख रहा है। तो दोस्तों इस रिमूव के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद रिमूव फ्रॉम Blacklist आएगा, इस पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों ये नंबर सक्सेसफुली Blacklist से निकल चुका है। तो इस प्रकार से आप किसी भी Oppo mobile में Blacklist में नंबर डाल सकते हो और निकाल सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ video पसंद आया होगा। तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इस नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।